सबसे पहले आपको गूगल में आना है। गूगल में आने के बाद आपको सर्च करना है IRCTC ticket booking. यहाँ पे आने के बाद जो आपके सामने पहला लिंक होगा उसे आपको देख लेना है। तो इसका जो लिंक है वो www.irctc.co.in है। तो आपके सामने जो पहला लिंक है उस पर आप क्लिक करेंगे और उसे लॉगिन करेंगे। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, थोड़ा सा समय ले रहा है ये आगे प्रोसेस होने के लिए। तो अभी आपके सामने नेक्स्ट विंडो ओपन होगा। तो यहाँ पे जो विंडो ओपन है आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आएंगे, तो ये अपडेटेड होते हैं, इसे आपको पढ़ लेना है। उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ओके पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको एजेंट लॉगिन के ऑप्शन में जा करके आपको आगे प्रोसेस करना है। तो मैं एजेंट लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। आपके सामने agent login with OTP आएगा, जहाँ पे क्लिक करना है आपको। अभी आपको क्रेडेंशियल देना है आपके IRCTC जो agent id आपको मिला है। तो जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने ये लोडिंग पे चला जाएगा। आपके सामने एक और इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको ओटीपी पूछा जाएगा। ये ओटीपी बेसिकली आपके साथ जो आधार कार्ड होता है, आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होता है उस पर चला जाता है। तो जैसे आपको ओटीपी रिसीव होता है, सेम एज it is आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो ये फाइनल स्टेप होता है लॉगिन का। सबमिट पे क्लिक करना है आपको। आपके सामने दोबारा इंस्ट्रक्शन आएंगे, आपको पढ़ने के बाद ओके पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे पैसेंजर जहाँ पे ट्रैवल करने वाला है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन देनी है। तो करंटली मेरा जो पैसेंजर है वो कल्याण से पुणे जाने वाला है, तो उसकी मैं इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे देता हूँ। तो ये इन्फॉर्मेशन देने के बाद हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने जैसे सर्चिंग के ऑप्शन पे क्लिक किया है, यहाँ पे ये लोड हो गया। अभी आपके सामने ये पर्टिकुलर लोकेशन के लिए सारी ट्रेन्स आपके सामने डिटेल आ जाएगी। जो ग्रीन में आपको दिखेगा वो ग्रीन यानी कि आपको कंफर्म टिकट मिल जाएगी यहाँ पे, और जो रेड में होता है, जो लाल कलर में होता है, वो वेटिंग लिस्ट में होता है। तो यहाँ पे मैं मॉर्निंग का कोई ट्रेन देख रहा हूँ, अगर मॉर्निंग का रहेगा तो मैं टिकट बुक कर लूँगा। चलिए देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक टिकट मिली है मुझे नौ चालीस की। तो यहाँ पे सेवेंटी टू टिकट्स अवेलेबल बता रहा है, तो उसी के लिए मैं आगे प्रोसेस करता हूँ। ठीक है, मेरे सामने ये ऑप्शन आ गया। ठीक है, तो पहले आपको आपकी ट्रेन की सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। अभी यहाँ पे आपको अपने पैसेंजर की सारी इन्फॉर्मेशन देनी है, तो मैं इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो यहाँ पे जो बेसिक चीज़ें होती है जो आपके क्लाइंट के लिए आपको देनी होती है, वो होता है क्लाइंट का नाम, उनकी उम्र, फीमेल है या फीमेल है, और उनका मोबाइल नंबर और उनका एड्रेस। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देनी होती है। सारी इन्फॉर्मेशन देने के बाद मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करूँगा।
सबमिट पे क्लिक करने के बाद ये फाइनल रिव्यू मेरे सामने आएगा कि ये क्लाइंट की इन्फॉर्मेशन है, आपके जो पैसेंजर है ट्रैवल करने वाला, एक बार आप देख लीजिए। देखने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और आपको जो कैप्शन कोड आपके सामने दिखेगा आपको same as it is enter करना है। तो आपके सामने ये दिख रहा होगा, आपको सेम एज इट इज़ जो कैप्चर कोड दिया गया है वो आपको एज इट इज़ इंटर करना है। जैसे आप इंटर करते हैं कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये फाइनल स्टेप आएगा जहाँ पे आपको पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और पे एंड बुक पे क्लिक करना है। जैसे आप पे एंड बुक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट का फाइनल स्टेप आने वाला है। तो जैसे ही आपके सामने पेमेंट का फाइनल स्टेप आएगा वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि आपको कितना पेमेंट करना है एट प्रेजेंट। तो यहाँ पे 178 दिया गया है। उसके बाद मुझे C S C I D, password और वॉलेट का पिन देना है। वॉलेट का पिन देने के बाद मुझे वैलिडेट पे क्लिक करना है। आपका टिकट भी कंफर्म हो गया है। तो ये काफ़ी इजी ऑप्शन था गाइस। आप ऑनलाइन जब टिकट बुकिंग के लिए जाते हैं ना, सी एस सी वॉलेट का जो पेमेंट ऑप्शन है ना, कंपैरिजन टू अदर्स ये काफ़ी इजी होता है। तो आप अपने लेवल पे भी ट्राई करते हैं, कर सकते हैं ताकि आपको भी ये इजी ऑप्शन का आप यूटिलाइज़ कर सकें, ठीक है।